नमस्कार दोस्तों आज हम समवायो लुख दूर्जयो वह इस पार्ठ का अभ्यस करने वाले हैं समवायो कार्थ होता है समुख ग्रूप यूनिटी ही मतलब ही दूर्जयो मतलब जितने के लिए कठिन तो कहने का दात पर यह है कि जो यूनिटी होती उसे जितना बहुती मुश्किल है तो चलिए इस टाइटल को हम स्टोरी के माध्यम से समझ लेते हैं पूरा एकस्मिन उर्ख्षे एका चटका प्रतिवसतिस्म पूरा मतलब पहले एकस्मिन उर्ख्षे एक पेड़ पर एका चटका एक चडिया प्रतिवसतिस्म रहती थी अब यहाँ प्रतिवसति लट लकार है मगर इदी उसे हम स्म लगाएंगे किसी भी लट लकार के बाद इदी स्म लगाए जाता है तो उसका मिनिक पास्टेंस हो जाता है कालेन तस्याहा संतती ही जाता कालेन मतलब कुछ समय बात तस्या मतलब उसके मतलब उस चिडिया के संतती ही जाता संतती मतलब बच्चे जाता मतलब होए कुछ बच्चे होए उसे एक अधा एक बार कश्चीत प्रमत्तह गज़ कश्चीत मतलब कोई प्रमत्त मतलब नशे में या पागल ऐसा हाती गज़ मतलब हाती तस्चे उरुख्षस्य अधा उस पेड के नीचे अधा मतलब नीचे आगत्ते आकर तस्चे शाकाम उस पेड की शाका शाका मतलब डाली जटकाया नीडम, चिडिया का गोसला, नीडम मतलव गोसला, भूवी मतलव जमिन पर अपतद गिरा, तेन अंडानी विशीर नानी तेन मतलव उस कारण, अंडानी मतलव जो उसके जो अंडे थे, विशीर नानी मतलव टूट गए, अथा उसके बाद, सा चठका वेल पत, और वे लपत जोर जोर से चिलाने लगी आवाज करने लगी। कास्ट कूट हनाम हग हगं कास्ट कूट नाम का जो खगंड़ें दुखे न ताम अपरुच्चत दुख से उसे पूचा। ताम पुछत उसे पूछा, उसे मतलब उस चिडिया को पूछा, किस ने पूछा काश्टकुट नाम के पंचने, एक ऐसा पंची है जिसकी चोज बहुत लंबी होती है और जो पेड में छेद करता है, भद्रे किमर्थम विलपसी है भद्रे है कल्यानी, किमर्थम विलपसी क्य क्यों रो रही है, क्यों चिल्ला रही है इती, इस तरह से उसने पूछा, विलपसी मतलब विलाप करना, रोना या चिल्लाना, चटका अवद चिडिया ने कहा, चिडिया बोली, दुष्टेन एकेन गजेन, एक इस एक दुष्ट हातीने, गजेने मतलब हातीने, मम संतती ही नाशिता मेरे संतती मार डाली, नाशिता मतलब मार डाली खतम की, तस्य गजस्य उस हाती के वदेने व, मतलब उस हाती का वद करने से ही, मम दुखम अपसरेत, मेरा दुख नस्ठ होगा, मिर जाएगा, मतलब उस हाती को जब तक मैं खत्म नहीं करती हूँ, तब तक मुझे सुकुन नहीं मिलेगा ततह मतलब उसके बाद कास्टकूट पंचे ताम उसे मतलब उस चीडिया को विनारवा नाम नहां मतलब विनारवा नाम वाली नाम वाली एसी जो मक्षिकाया मक्षि समीपम उसके पास अनयत ले गया मतलब वो जो कास्टकूट उसने उस चीडिया को एक मक्षि के पास ले कर गया उसका नाम है विनारवा तयोह वारतम शुरुत्वा और उन दोनों की वारतम बात शुरुत्वा सुनकर मक्षि का आवदत मक्षि ने कहा मक्षि बोली ममा अपी मित्रम मेरा भी मित्र है ममा अपी मतलब मेरा भी मित्रम मित्र मंडु कह मंडु मतलब मेधक मेघनाद हस्ती उसका नाम क्या है मेघनाद मंडु कह मतलब मेधक और मेधक का नाम क्या है मेघनाद ऐसा नाम वाला मेरा दोस्त है शिग्रम तम उपत्य तुरान तम उपत्य उसके पास जाकर यतो चितम करिश्याम हां यतो चितम मतलब जो सही है वो करेंगे तदा अनीम उसके बाद तो वे दोनों मक्षिकायास मक्खी के साथ गतवा जाकर मेगनादस्य पुरह मेगनाद मतलब जो मेड़क है उसके पुरह उ पताई कही मेगनाद हवजात वो मेगनाद बोला कहा उसने यता अहम कथयामी जैसा में कहता हूँ तता कुरुतं वैसे करो मक्षिके हे मक्षी प्रथमम सबसे पहले तुम तु क्या कर मध्यान ने दोपर की समय तस्से गज़से करने उस हाथे के काण में करने मतलग कान में जिसके कारण सहा नएने नि मिल्य वह आखे बंद करेगा स्थाश सी मतलब आखे बंद करके रुकेगा मतलब थोड़ा सा gonfuz हो जाएगा और रुख जाएगा और आखे बंद तदा तब काश्टकूट हू जो चंच वाच्चो से तस्चने स्फोट इश्यति उसकी आखे उसकी दोनों आखे इस फोट इश्यति मतलब फोट दालेगा एवाम इस तरसे सहग जह वाहती अंदा ह भवश्श का अंदा हो जाएगा भवश्श की मतलब होगा तुर्शारत हyll और उसे प्यास लगेगी दिन बर डाउ घुमता रहेंगा इदर उदर उसे प्यास लगेगी तुशार्त हो सह वह जलाश हैं गमिशती वो पानी के और जाएगा जलाश मतलब तालब के और जाएगा मार गे और रास्ते में महान गरत अस्ती एक बहुती बड़ा महान मतलब बड़ा गरत मतलब एक गड़ा अस्ती है तस्य अंतिके तस्य मतलब उसके उसके मतलब उस गड़े के अंतिके मतलब नजदीक अंतिके नजदीक समीप अह मैं स्तास्यामी रुकूंगा शब्दम चकरिश्यामी और शब्द करूंगा आवाज करूंगा ऐसा कौन बोल रहा है वो मेड़क बोल रहा है वो बोलता है कि मैं गड़े के समीब नजदिक वहाँ रुकूंगा और आवाज करूंगा और इस हाती को अशे लगेगा कि यह पानी है यहाँ पानी है यहाँ जलाश इतालाब है ममशब देन मेरे आवाज से तम गर्तम उस गड़े को जलाशे मत्वा तालाब मानकर सह तस्मिनेव गरते वह उसी गरत में उसी गड़े में पती शती गिरेगा मरी शती च च च मतला और और मरेगा उसमें गिरेगा और मरेगा अथ उसके बाद तथा कृते उस तरह से उन्होंने किया जैसी प्लैनिंग वे उस तरह से किया सह गज वहाती मध्याने दोपर में मंदुकस चे शब्दम अनुसृत्य और मेंड़क का आवाज और उसका अनुसरन करके मतलब उस आवाज की दिशा से जानी लगाओ और महतगरत से एक बहुती बड़े गड़े में अंत उसके अंदर गड़े के अंदर पतितह गिर गया मृत च और म सारा नाम दुर्बो लोग का समो आयो संगठन यूनिटी ही दूर जया हो जितने के लिए मुश्कील है यहाँ यूनिटी की बात कई है कि छोटे छोटे जीव क्यों नहों चोटे प्रानी क्यों नहों कम शक्तिशाली लोग क्यों नहों मगर दिए उनकी यूनिटी है तो उन लिजे धन्यवाद लिजे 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 अगया है